नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम डिटेल में कवर करेंगे db vs dg dream11 का जो मैच खेला जाएगा abu dhabi t10 league 2022 का। तो दोस्तों देखिए, Delhi Bulls versus Deccan Gladiators दोनों टीमों में dream11 team of today match में कंपैरिजन करोगे तो यहाँ पे डेक्कन ग्लेडिएटर्स का जो टीम है ना दोस्तों वो थोड़ा सा ज़्यादा स्लाइटली बेटर लग रहा है। बॉलिंग डिपार्टमेंट देख सकते हो या फिर इसके अलावा टॉप ऑर्डर के बैट्समैन भी देखोगे तो ज़्यादा हिटिंग एबिलिटी वाले प्लेयर्स आपको दिल्ली बुल्स की तरफ, सॉरी डेक्कन ग्लेडिएटर्स के पास आपको दिखाई देंगे। तो इनिशियली फेवर आप इस टीम को कर सकते हो। कौन से प्लेयर आपकी फैंटेसी स्मॉल लीग के लिए ज़्यादा बेटर पिक बन सकते हैं वो सारा कुछ फाइनल अपडेट आपको यहाँ पे मिलेगा, जिसके बेस पे आपने खुद के स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग के कॉम्बिनेशन बना के विनिंग कर सकते हो। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों बात की फाइनल टीम जो रहेगा वो आपको टेलीग्राम में मिलेगा। भाई ये अपना टेलीग्राम चैनल है, यहाँ पे ज्वाइन करने के लिए करना क्या है आपको कि सीधा नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, जहाँ पे आपको एक लिंक मिल जाएगा ब्लू कलर का, वहाँ से ज्वाइन कर लीजिएगा। या फिर दोस्तों सबसे ऊपर जो पिंड कॉमेंट रहेगा वहाँ पर भी मैं लिंक डाल देता हूँ टेलीग्राम का, वहाँ से जाके डायरेक्टली ज्वाइन कर सकते हो। फाइनल सारा कुछ अपडेट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। एनालिसिस सेक्शन में आते हैं तो same ground Sheikh Zayed stadium Abu Dhabi में रात के 10 बजे मैच स्टार्ट होगा। फोर्टीन्थ नंबर मैच रहेगा abu dhabi t10 league 2022 का। और रिसेंट में जो मैचेस खेले गए उसके अकॉर्डिंग पिच रिपोर्ट देखें तो दोस्तों देखिए टॉप ऑर्डर के जो चार बैट्समैन है वो आपकी टीम में इंपॉर्टेंट रहेंगे। और इसके अलावा जो दो ओवर्स कंप्लीट डालने वाले बॉलर्स हैं उनमें से ज़्यादा विकेट टेकिंग बॉलर्स कौन है और इसके अलावा जिसका फॉर्म अच्छा चल रहा है वो आपकी टीम में इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि यहाँ पे टी टेन एक इतना ज़्यादा शॉर्ट फॉर्मेट है दोस्तों कि हर बैट्समैन है ना आते ही हर बॉल पे बाउंड्रीज लगाना चाहता है, हिटिंग करना चाहता है, वहाँ पे विकेटें भी गिरती हैं, रन्स भी बनते हैं अगर थोड़ी देर तक कोई भी प्लेयर टिक जाता है तो ठीक है। तो ज़्यादा पिच रिपोर्ट देखना नहीं है, प्लेयर्स का क्वालिटी कंपैरिजन करना है। तो डेक्कन ग्लेडिएटर्स में देखिए Jason Roy, Tom Kelly, Cadmore, Nicholas Pooran और इसके अलावा सुरेश रैना, ये इनके टॉप चार बल्लेबाज रहेंगे। आंद्रे रसल का कन्फर्म नहीं है, देखिए सुरेश रैना खेले तो वहाँ पे इनका बैटिंग पिछले मैच में नहीं, पिछले से पिछले मैच में नहीं खेले थे सुरेश रैना, तो फिर आंद्रे रसल डेविड वीज से ऊपर बैटिंग करने आए थे, यानी कि चार नंबर पे रसल आ गए थे। लेकिन अब सुरेश रैना खेले थे तो इनको ऊपर प्रमोट किया गया था। Even Andre Russell David Wiese से भी नीचे बैटिंग करने आए थे, लेकिन ये डिपेंड करेगा कि इनमें से बॉलिंग कौन डाल के दे रहा है, ठीक है। यहाँ पे डेविड वीज ने दो ओवर कंप्लीट करवाए थे, यहाँ पर आंद्रे रसल को ओवर नहीं मिले। यहाँ पे डेविड वीज को टॉप ऑर्डर में प्रमोशन मिला तो यहाँ पे आंद्रे रसल है ना वो दो ओवर्स कंप्लीट कर गए। और इसके अलावा जो इनके ओवर्स कंफर्म नहीं रहते हैं वो देखिए ओडियन स्मिथ कभी एक ओवर डाल के देंगे, कभी दो ओवर डाल के देंगे। यहाँ पे देखिए एक भी ओवर नहीं डाल के दिया, लास्ट के दो मैच में दो दो ओवर डाल के दे दिए। तो इन तीनों के बीच ओवर्स का डिवाइडेशन हो सकता है। टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने के ज़्यादा चांसेस तो मेरे ख्याल से आंद्रे रसल के हैं, डेविड वीज हालांकि पिछले मैच में प्रमोट कर दिए गए थे। तो मोस्ट ऑफ द आवर्स की बात करें तो ये मिलके ना आपको चार ओवर्स डालते हुए दिखेंगे। बाकी सुल्तान अहमद, टॉम हेलम, जोसो लिट, जोशुआ लिटल और जहूर खान, ये आपको कंप्लीट ओवर लगभग लगभग मोस्ट ऑफ द मैच में डालते हुए दिख जाएंगे। इसमें जहूर खान के ओवर्स कभी भी कम हो सकते हैं भाई, ठीक है।
इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज की दृष्टि से तो जोशुआ लिटल, टॉम हेलम, ओडियन स्मिथ और इसके अलावा आंद्रे रसल और डेविड बीज, इन दोनों में कंपैरिजन करो तो देखिए ज़्यादा बेटर यहाँ पे आंद्रे रसल है हिटिंग के मामले में, तो आप आंद्रे रसल को अपनी टीम में कवर कर सकते हो। टॉप के जो तीन बैट्समैन हैं जसन रॉय, टॉम कैलकाडमो और निकोलस पूरन, ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। फर्स्ट बैटिंग करता है तो आप सुरेश रैना के साथ जा सकते हो, लेकिन इतने ज़्यादा टच में नहीं है सुरेश रैना क्रिकेट के, ये चीज़ ज़रूर से ध्यान रखिएगा। बेंचेज में ये प्लेयर्स को खेलेगा, इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम में दे देंगे। बात कर लेते हैं दिल्ली बुल्स प्लेइंग इलेवन की, लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया तो दोस्तों लाइक करना है दोस्तों, जल्दी से ये कंप्लीट कर दीजिएगा। दिल्ली बुल्स टीम की तरफ से रखीम कॉर्नवेल खेले थे पिछला वाला मैच, जीरो करवाया था और साथ में देखिए इनसे बॉलिंग भी नहीं करवाई गई थी, लेकिन कभी भी इंपैक्ट वाली इनिंग खेल के दे सकते हैं भैया। ये है ना टी ट्वेंटी में दोहरा शतक तक जड़ चुके हैं डोमेस्टिक लेवल पे, बहुत ही इंपॉर्टेंट बल्लेबाज रहेंगे और साथ में अगर बॉलिंग डाल के गए दे गए तो ये आपके लिए जीएल में कैप्टनसी की भी बढ़िया चॉइस बन सकता है। तो जीएल में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर से ट्राई करो और जो रिस्क लेवल है वो स्मॉल लीग में एज ए पिक अपनी टीम में रख सकते हो। नीचे रैली रोसो को ज़्यादा खास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए हैं, लेकिन फिर भी आप अपनी टीम में कवर करके चलो, बढ़िया कंसिस्टेंट परफॉर्मर है वैसे इंपैक्ट वाले बल्लेबाज में। टॉम बेंटन का फॉर्म अच्छा चल रहा है। आसिफ खान एक मैच में प्रमोशन मिला है, वहां पर कुछ खास करवा के नहीं दिया। टीम डेविड जब जब मौका मिलेगा उतना परफॉर्मेंस ये करके देंगे, जबरदस्त और वर्ल्ड के सबसे टॉप हिटर में से एक है। कीमो पॉल देखिए लास्ट वाले मैच में इनसे बॉलिंग नहीं करवाया गया, इनके जो आवर्स हैं वो दोस्तों डिवाइड हो गए थे, ठीक है। तो इनमें ज़्यादा मोस्ट ऑफ द आवर्स की बात करें तो देखिए वकास मकसूद, रिचर्ड गलीसन और सिराज अहमद, और इसके अलावा जो आवर्स हैं बाकी के वो डोमिनिक ड्रैक्स, ड्वेन ब्रावो और कीमो पॉल, इन तीनों में डिवाइड होंगे, ठीक है। ये मोस्ट ऑफ द टाइम पूरे आवर्स आपको डाल के देंगे। और यहाँ पे देखिए अगर आवर्स कम हो जाता है किसी का, मान लीजिए सिराज अहमद का ओवर कम हो जाता है, तो वो फिर आपको ज़्यादा चांसेज हैं कि कीमो पोल या ड्वेन ब्रावो ही आपको डालते हुए दिखेंगे। डोमिनिक ड्रैक्स के हर डोमिनिक ड्रैक्स से हर मैच में केवल एक ही ओवर करवाया गया है, ठीक ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा दोस्तों। इनमें इंपॉर्टेंट प्लेयर्स की बात करें तो ग्लीसन विकेट टेकर है, वकास मकसूद भी विकेट टेकर गेंदबाज हैं। ड्वेन ब्रावो देखिए डेथ स्पेशलिस्ट माने जाते हैं, विकेट भी निकाल के जाते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम, लेकिन यहाँ पे इतना अच्छा इनका परफॉर्मेंस घट नहीं रहा है। तीनों मैच में एक भी विकेट नहीं निकाल पाए। सिराज अहमद को केवल जीआर में ट्राई करके चलो, डोमिनिक ड्रैक्स के ओवर कम हो रहे हैं तो कीमो पोल का इंपॉर्टेंस यहाँ पे बढ़ जाता है। कुछ ट्रम्प कार्ड यूज करना है तो कीमो पोल को ट्राई करो। और टॉप ऑर्डर के जो बैट्समैन है उसमें से आसिफ खान का कुछ ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं दिखा है, ना ही कॉर्नवेल का दिखा एक ही मैच खेला, ना ही रेली रोसो दिखा पाए। लेकिन कॉर्नवॉल और रेली रोसो में से एक प्लेयर ट्राई करके आप टॉम बेंटन और टिम डेविड दोनों को अपनी टीम में कवर जरूर से कर लीजिएगा भाई, ठीक है। मैचेस में ये और कुछ प्लेयर्स को खेलेगा, इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम में दे देंगे। अब दोस्तों हमने जो एनालिसिस किया है इसी के बेस पे देख लेते हैं अपना स्मॉल लीग का टीम भाई। तो सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन में दो ही प्लेयर्स खेलते हुए दिखेंगे, दोनों टॉप ऑर्डर में बैटिंग करवा के देंगे। बढ़िया कैप बीसी की चॉइस भी दोनों प्लेयर्स रहेंगे, दोनों का विकेट कीपिंग का बैकअप भी रहेगा। तो मैं इन दोनों को अपनी टीम में कवर कराऊं। इसके बाद बैटिंग सेक्शन में रेली रोसो को ज़्यादा खास परफॉर्मेंस नहीं दिया है, लेकिन इंपैक्ट वाले बल्लेबाज हैं, कभी भी अपना जो इम्पैक्ट है वो दिखा सकते हैं और बढ़िया इनिंग खेल के दे सकते हैं। Jason Roy totally miss and hit वाले बल्लेबाज और टी टेन के बिल्कुल लायक प्लेयर हैं। अगर दस दस गेंदें खेल जाते हैं तो पच्चीस तीस रन आपको करवा के दे देंगे। सेम यहाँ पे टीम डेविड लास्ट मैच ए फिनिशर खेल रहे हैं, तो अगर इनको दस या सात आठ बॉलें भी खेलने को मिलती है तो ये एबिलिटी रखते हैं पच्चीस तीस रन करवाने की। तो इनको मैंने कवर किया। सुरेश रैना ज़्यादा क्रिकेट के टच में नहीं है, इसीलिए मैंने अपनी टीम में कवर नहीं किया हुआ है। रखीम कॉर्नवॉल बहुत बड़ा हिटर है भाई, ठीक है, टी ट्वेंटी में दोहरे शतक तक जड़ चुका है। जब बल्ला चल गया तो ये आपको बहुत सारे रन्स करवा के दे सकता है और ये कभी कभार बॉलिंग भी डाल लेता है, तो ये चीज़ ध्यान रखना। जीएल में आप इस प्लेयर को एक आधी टीमों में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। और जो रिस्क लवर हैं वो रेले रोसो, जसन रॉय, इनमें से किसी प्लेयर को ड्रॉप करके रखीम कॉर्नवेल को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। नीचे मैंने टॉम काले काउडमोर का फॉर्म ठीक ठाक दिखा है तो इनको मैंने अपनी टीम में कवर किया हुआ है। आसिफ खान पिछले मैच में प्रमोट किए गए थे लेकिन खुद को प्रूफ नहीं कर पाए, तो हो सकता है बैटिंग फिर से इनका डाउन जा सकता है। ऑलराउंड सेक्शन में आंद्रे रसल पिछले मैच में दो ओवर करवा के गए, अगर दो ओवर नहीं करवाएंगे तो फिर डेविड वीज ओवर करवाएंगे। और फिर जो प्रमोशन है ना बैटिंग में, जो पिछले मैच में डेविड वीज को मिला था, तो अगर ओवर नहीं करवाएंगे तो वो आंद्रे रसल को मिल जाएगा, ठीक है। तो मैंने आंद्रे रसल को अपनी टीम में कवर किया। आप वीज के साथ जाना चाहो तो जा सकते हो। निकिचे कीमो पोल बहुत बड़ा ट्रम्प आपकी टीम में बन सकता है। पिछले मैच में हालांकि इन्होंने बॉलिंग नहीं करवा के दिया, बैटिंग में थर्टी सिक्स करवा के दिया और बॉलिंग करवा के देंगे तो विकेट भी मिल सकता है। और हो सकता है टॉप ऑर्डर अगर क्लोप्स कर जाता है, जो कि दिल्ली बुल्स एक थोड़ा सा वीक टीम मेरे को लग रहा है, तो वहाँ पे फिर किम्मो पोल है ना वो रन्स करवा के देंगे और ओवर डाल के गए तो विकेट भी निकाल के दे सकते हैं। तो ट्रम्प कार्ड पिक बहुत बड़ा इस वाले मैच में। डोमिनिक ड्रैक्स को ज़्यादा खास करवा के नहीं दे रहे। ओडियन स्मिथ लगभग या तो बैटिंग और बॉलिंग कहीं ना कहीं से आपको पॉइंट दे के जाएंगे, तो मेरे ख्याल से ये एक बढ़िया पिक आपकी टीम में रहेगा। बॉलिंग सेक्शन में डैन ब्राउ के कंटिन्यू दो मैचेस में ओवर्स कम हुए, यानी कि ये कैप्टन है, इन्होंने खुद ने नहीं डाले और इस वाले सीरीज में एक भी विकेट इनको अभी तक नहीं मिला है। ग्लीसन विकेट टेकर है, जसवा लिटिल विकेट टेकर और टॉम हेलन टी टी टेन में ना मोस्ट ऑफ द टाइम अच्छे विकेट निकालता है, तो इनको मैंने कवर किया। सिराज अहमद जीएल में ट्राई खेल लीजिएगा। जहूर खान भी एक ठीक ठाक चॉइस है और वास, वासिम मकसूद ये आपकी टीम में एक बहुत बड़ा पिक बन सकता है स्मॉल लीग के लिए भी, ठीक है। जिस भाई को रिस्क लेना है वो ग्लीसन को ड्रॉप करके आप मकसूद को अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। नीचे सुल्तान अहमद को ज़्यादा खास पिक रहेगी नहीं भाई। टीम प्रीव्यू और कैप बीसी देखें तो दोस्तों सिंगल प्लेयर फैंटेसी खेलना पसंद करते हो तो खेल सकते हो भाई कुबेरा पे। जैसे ये दिल्ली बुल्स डीजी वाला मैच है, इस पर जैसे क्लिक करोगे तो आपके सामने ऑप्शन दिखेंगे डुओ का भी। इस डुओ पे क्लिक करते ये पांच ऑप्शन है, इनमें से वो प्लेयर सेलेक्ट करो जो आपको लगता है कि ये ज़्यादा पॉइंट देगा आपके ओपिनियन में, उस प्लेयर को सिलेक्ट करके लीग ज्वाइन कर लो। भी आपके सामने भी बाकी जो चार प्लेयर्स बचते हैं ना उनमें से एक ही प्लेयर मिलेगा, एक प्लेयर आपके पास है। अब डिसाइड करना है कि कौन विन करेगा, तो जिसके ज़्यादा पॉइंट होंगे वही ज़्यादा वही यहाँ पे विन करने वाला है। तो बाईस प्लेयर पे रिस्क नहीं लेना पड़ता है, केवल एक प्लेयर पे रिस्क लेना पड़ता है भाई। तो ज़रूर से ट्राई करके देखो, नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया, वहाँ से जाके डाउनलोड करके देख सकते हो आप यहाँ पे ट्राई करके।
अभी के लिए कैप वीसी मैंने निकोलस और टॉम बेंटन को ट्राई किया है, फॉर्म दोनों का ठीक दिखा है। इसके अलावा जो बढ़िया कैप वीसी की चॉइस आंद्रे रसल, ओडियन स्मिथ, इनके साथ जा सकते हो। जो रिस्क लवर हैं वो इनमें से किसी को भी कैप वीसी ट्राई कर सकते हो। अभी के लिए टीम यह फाइनल टीम टेलीग्राम में मिल जाएगा, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके ज्वाइन कर लो, या फिर सबसे ऊपर जो पिन कमेंट है वहाँ से जाके भी आप डायरेक्टली टेलीग्राम से ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। और ये वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। और ये वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you guys.